परमेश्वर पिता का धन्यवाद हो। आज हम प्रभु के वचन के मनन के लिए पढ़ेंगे याकूब की पत्री, उसका चौथा अध्याय और उसकी पहली आयत से लेकर दसवीं आयत तक हम पढ़ेंगे। तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आ गए? क्या उन सुख विलासों से नहीं जो तुम्हारे अंगों में लड़ते भिड़ते हैं? तुम लालसा रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं, इसलिए तुम हत्या करते हो, तुम डाह करते हो और कुछ प्राप्त नहीं कर पाते, तो तुम झगड़ते और लड़ते हो। तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं, तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो। हे व्यभिचारिणियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है? अतः जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वह अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। क्या तुम यह समझते हो कि पवित्र शास्त्र व्यर्थ कहता है, जिस आत्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है, क्या वह ऐसी लालसा करता है जिसका प्रतिफल डाहा हो? वह तो और भी अनुग्रह देता है। इस कारण यह लिखा है, परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है पर दीनों पर अनुग्रह करता है। इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वह तुम्हारे पास से भाग निकलेगा। परमेश्वर के निकट आओ तो वह भी तुम्हारे निकट आएगा। हे पापियों, अपने हाथ शुद्ध करो और हे दुचित्ते लोगों, अपने हृदय को पवित्र करो। दुखी हो और शोक करो और रोओ। तुम्हारी हंसी शोक में और तुम्हारा आनंद उदासी में बदल जाए। प्रभु के सामने दीन बनो तो वह तुम्हें शिरोमणि बनाएगा। प्रभु के नाम की महिमा हो। मसीह में मेरे प्रिय भाई और बहनों, यहाँ पर याकूब मसीह लोग जो पूरे संसार में तितर-बितर होकर रहते हैं और उन लोगों के लिए एक चेतावनी भरा संदेश यहाँ पर लिख रहा है, क्योंकि मसीह में आने के बाद जो परमेश्वर ने हमारे लिए जो महान काम किया है, उन बात को स्मरण करते हुए जैसा हमें इस संसार में मसीह बनकर रहना चाहिए, वैसा संसार में जो लोग मसीह लोग रहते थे वो लोग व्यवहार के अंदर, उनके दिनचर्या के अंदर काफ़ी जो बदलाव नहीं देखा जा रहा था। इसलिए आत्मा में याकूब इस बात को जानते हुए इस पत्री को वो लिख रहा है। तो यहाँ पर जो हम पढ़ते हैं, जो संसार की बातें जो परमेश्वर के सामने, जो परमेश्वर को शोकित करने वाली या परमेश्वर को दुखित करने वाली बातें जो संसार के अंदर प्रबल हैं, वे बातें मसीही लोगों के अंदर नहीं होनी चाहिए या एक मसीही व्यक्ति के अंदर ये बातें नहीं होनी चाहिए। इन बात का वो ध्यान रखते हुए इस बात को लिख रहा है कि तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आ गए? क्या उन सुख विलासों से नहीं जो तुम्हारे अंगों में लड़ते भिड़ते हैं? तुम लालसा रखते हो और तुम मिल, तुम्हें मिलता नहीं, इसलिए तुम हत्या करते हो, तुम डाहा करते हो और कुछ प्राप्त नहीं पाते, और तुम झगड़ते और लड़ते हो। तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं, तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो। यहाँ पर याकूब मसीह लोगों के लिए इस बात का ध्यान रखते हुए कह रहा है कि तुम मांगते हो लेकिन तुम भली इच्छा से नहीं मांगते। तुम जो परमेश्वर से मांगते हो वो तुम्हें नहीं मिलता क्योंकि तुम बुरी इच्छा से मांगते हो और उसको भोग गिलास में उड़ा देने के लिए मांगते हो, इसलिए तुम्हें नहीं मिलता। मसीह में मेरे प्रियो, मसीह में परमेश्वर ने जो हमें चुना है, तो परमेश्वर ने हमें इस संसार से अलग किया है। संसार के लोगों से उसने हमें अलग करके एक अलग उसने किया है। और इसीलिए पत-, पहला पतरस दो नौ में इस प्रकार हम पढ़ते हैं, पर तुम एक चुना हुआ वंश और राजपदधारी और याजकों का समाज और पवित्र लोग और परमेश्वर की निज प्रजा हो। इसलिए जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुत ज्योति में बुलाया है, उसके गुण, गुण प्रकट करो। मतलब कि परमेश्वर का जो स्वभाव है, परमेश्वर की जो बातें हैं, परमेश्वर के जो आ, अच्छी लगती हैं, परमेश्वर की नज़र में जो बातें योग्य हैं, ऐसी बातों को परमेश्वर ने हमारे अंदर डाला है और इसलिए परमेश्वर ने हमें चुन लिया है और हम चुना हुआ वंश कहलाते हैं। राजपदधारी याजकों का समाज है, पवित्र लोग हैं, परमेश्वर की निज प्रजा है। इसलिए जिसने हमें अंधकार में से छुड़ाकर अद्भुत ज्योति में बुलाया है, उसके गुण हमें प्रकट करना है। लेकिन यहाँ पर जो बातें हम पढ़ते हैं, संसार की जो बातें, जो संसार में दृश्यमान तरीके से जो हम संसार के लोगों के अंदर देखते हैं, वही बातें याकूब कहता कि तुम्हारे अंदर हैं। इसलिए तुम्हारे अंदर लड़ाई झगड़े या तुम्हारे अंदर जो डाह की बातें हैं, जलन की बातें हैं, एक दूसरे से भेदभाव रखने की बातें हैं, यह बातें तुम्हारे अंदर हैं, इसलिए तुम्हें नहीं मिलता क्योंकि तुम भोग विलास में उड़ा देते हो। यहाँ पर खास जिस बात पर हम आज मनन करने जा रहे हैं, वह बात यही है कि संसार से मित्रता रखना परमेश्वर से बैर रखना होता है। संसार से मित्रता परमेश्वर से बैर है। इसलिए हमें संसार से अलग होकर, मतलब कि संसार की जो बातें हैं उसके हमारे अंदर प्रबल नहीं होने देना है। और इसीलिए परमेश्वर ने हमें अपनी पवित्र आत्मा को दिया है, जो सामर्थ्य की आत्मा है, जो जब हमारे अंदर आता है तो वो हमारी सच्चाई में अगुवाई करता है। जो परमेश्वर को जो शोकित करने वाली बातें हैं, जो परमेश्वर को पसंद नहीं है ऐसी बातें, वो हमारे अंदर से निकाल देना चाहता है। वो हमें पवित्र बनाना चाहता है, वो हमें सिद्ध मनुष्य बनाना चाहता है। याकूब इस बात को लिख रहा है कि ताकि एक मसीही एक ऐसा सिद्ध मनुष्य बने, एक ऐसे परिपूर्णता को प्राप्त करे जो परमेश्वर चाहता है। मसीह जो हमारा ज्ञान है, परमेश्वर जो मसीह जो परमेश्वर की परिपूर्णता है, उसका जीवन हमारे अंदर है। पौलुस इस प्रकार लिखता है गलातियों की पत्री के अंदर कि आ, मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ, अब मैं जीवित न रहा पर मसीह मुझ में जीवित है, और मैं शरीर में अब मैं जीवित हूँ तो केवल उस विश्वास से जीवित हूँ जो परमेश्वर के पुत्र पर है, जिसने मुझसे प्रेम किया और मेरे लिए अपने आप को दे दिया। तो पौलुस जी तरह से अपने आप को मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया और वो कहता है कि अब मैं जीवित न रहा, लेकिन संसार के लिए मैं जीवित न रहा, पाप के लिए मैं जीवित न रहा, लेकिन मैं मसीह के लिए जीवित हूँ। और जो मैं जीवित हूँ तो उस विश्वास से जीवित हूँ जो परमेश्वर के पुत्र पर है, जिसने मुझसे प्रेम किया और अपने आप को दे दिया। उस मसीह के उस बलिदान को हमें स्मरण रखना है। वो हमारे खातिर कुर्बान हुआ, हमारे खातिर उसने अपनी जान दी। तो वही सामर्थ, क्रूस की सामर्थ आज हमें भी मदद करती है। इसलिए यूहन्ना पहली पत्री के अंदर दूसरे अध्याय और पंद्रह सोलह में जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर साफ तौर पर हमें बताया गया है कि तुम संसार से और न संसार की वस्तु से प्रेम रखो। यदि कोई संसार से प्रेम रखता है तो उसमें पिता का प्रेम नहीं है, क्योंकि जो कुछ संसार में है अर्थात शरीर की अभिलाषा और आँखों की अभिलाषा और जीविका का घमंड, वह पिता की ओर से नहीं परंतु संसार की ओर से है। तो हम यहाँ पर साफ साफ पढ़ते हैं कि संसार की जो बातें हैं जो हमारे अंदर, हमारे शरीर के अंदर आकर प्रबल होती हैं, मतलब कि जो फिजिकल वर्ल्ड जो हम देखते हैं, संसार के अंदर जो दुष्टता देखते हैं, वो दुष्टता एक मसीह के जीवन के अंदर भी पाई जाती है। अगर उसको हम नहीं निकालेंगे, अगर हम उस पर ध्यान नहीं देंगे, तो वो हमें संसार की ओर लेकर जाएगा और परमेश्वर से बैर रखने वाले बन जाएँगे। इसीलिए जो परमेश्वर का जो जीवन है वो हम पा नहीं पाएँगे। परमेश्वर ने हमें अनुग्रह दिया है कि हम परमेश्वर से मेल मिलाप रखें, हम इस संसार से अलग होकर जीवन जिए। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिसके अंदर संसार पूरा बसा रहता है, संसार की बातें बसी रहती हैं। ये बातें एक मसीह के लिए ठीक नहीं है, अच्छी नहीं है, यह परमेश्वर को दुख पहुंचाती हैं। गलाती की पत्री के अंदर हम पढ़ते हैं छः और उसकी सातवीं और आठवीं आयत में कि धोखा न खाओ, परमेश्वर ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि मनुष्य जो कुछ बोता है वही काटेगा। क्योंकि जो अपने शरीर के लिए बोता है वह शरीर के द्वारा विनाश की कटनी काटेगा, और जो आत्मा के लिए बोता है वह आत्मा के द्वारा अनंत जीवन की कटनी कटेगा। धोखा नहीं खाओ मेरे प्रियो, परमेश्वर ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता। परमेश्वर का जो प्रेम है, परमेश्वर का जो काम है, उसने अपने पुत्र को हमारे लिए दे दिया और उस उसने कुछ ना रख छोड़ा, उसके साथ हमें वो सब कुछ क्यों ना देगा। इसलिए हमें शरीर के लिए जब हम बोते हैं, शरीर के द्वारा विनाश की कटनी कटेगा। मतलब कि शरीर के जो काम है, जो प्रकट है, दुष्टता का हर एक काम शरीर शारीरिक काम बताते हैं, और हम उसको अगर बोएँगे, दुष्टता को बोएँगे, लड़ाई झगड़े, वैर भाव, छल कपट और एक दूसरे से डाह करना, ये बातें शरीर की बातें हैं। वो हमें मृत्यु की ओर ले जाती हैं। शरीर के द्वारा बोना, शरीर के कामों जो विनाश की कटनी काटेगा और आत्मा के लिए बोता है वो आत्मा के द्वारा अनंत जीवन की कटनी काटेगा। मसीह में मेरे प्रियो, परमेश्वर ने हमें ऐसी सामर्थ्य दी है इस संसार पर, संसार की सारी शक्तियों पर, दुष्ट की सारी शक्तियों पर, बीमारियों पर उसने हमें अधिकार दिया है और उस अधिकार का हमें इस्तेमाल करना है। और इसीलिए हमें क्या करना है? आत्मा के अनुसार चलना है। उसने हमारे लिए, हमारे अंदर पवित्र आत्मा इसलिए दिया गया है कि हम उसके बनकर रहें, हम उसकी पवित्र प्रजा बनकर रहें और उनका जो जीवन है वो हमारे व्यवहार के अंदर हमें दिखना है। यहाँ पर याकूब इस पत्री के अंदर खास तौर पर एक व्यवहारिक जीवन के ऊपर एक फोकस डालता है कि हमारा बोलना, हमारा सुनना, हमारा चलना, हमारा काम करना, दूसरों के साथ हमारा व्यवहार कैसा होना चाहिए, सारी बातों को इस पत्री के अंदर हम पढ़ते हैं और वो हमारे लिए चेतावनी भरी है, वो हमें चेताती है। तो इसलिए इस पर हमें ध्यान देना है, क्योंकि लिखा है व्यभिचारिणियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है। जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वो अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। अगर हम संसार की बातों पर प्रेम करेंगे, उसको हम, उसके साथ हम मेल मिलाप करेंगे, तो हम परमेश्वर के शत्रु हो जाएँगे। तो किस रीति से परमेश्वर का आशीष हमारे अंदर बना रहेगा? किस रीति से हम परमेश्वर के पास जा, जा पाएँगे? किस रीति से हम विनती कर पाएँगे अगर परमेश्वर हमारा शत्रु हो जाता है? तो याकूब हमें मना करता है कि हमें क्या करना है। परमेश्वर जो घमंडियों का विरोध करता है पर दीनों पर अनुग्रह करता है, इसलिए हमें दीन बनकर, हमें नम्रता को पाकर हमें क्या करना है? परमेश्वर का अधीन हो जाना है और शैतान का सामना करना है, तो वो तुम्हारे पास से भाग निकलेगा। शैतान जो अपनी दुष्ट युक्ति के द्वारा संसार की बातों को हमारे अंदर ला, लाने के लिए कोशिश करता है, लेकिन प्रभु का वचन हमें बताता है कि तुम परमेश्वर का अधीन हो जाओ तो शैतान का सामना करो तो तुम्हारे पास से भाग जाएगा। मसीह भी मेरे प्रियो, इसलिए हमें अपने जीवन का संपूर्ण समर्पण करना है। रोमियो बारहवें अध्याय के अंदर हम पढ़ते हैं, पौलुस इस प्रकार हमें बताता है, इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूँ कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर का भावता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ। यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। इस संसार के सदृश्य न बनो, परंतु तुम्हारे मन के नवे हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम करते रहो। अगर हमें अपने शरीर का, अपने जीवन का संपूर्ण बलिदान कर कर समर्पण करना है, उसके द्वारा हम क्या करेंगे? हम संसार के सदृश न बनते हुए हमारे मन का नवीनीकरण हो जाने के द्वारा, हमारे मन का परिवर्तन हो जाने के द्वारा हमारे व्यवहार के अंदर हमारा चाल चलन भी बदलता जाएगा और परमेश्वर की भली भावती और सिद्ध इच्छा हम अनुभव से प्राप्त करते जाएँगे। तो यही काम हमें करना है। हमें हमारा संपूर्ण भरोसा परमेश्वर पर करना है, उसके वचन पर मन लगाना है, आत्मा की बातों पर मन लगाना है। रोमियो आठवें अध्याय के अंदर हम पढ़ते हैं छठवीं सातवीं आयत में, शरीर पर मन लगाना तो मृत्यु है, परंतु आत्मा पर मन लगाना जीवन और शांति है। क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो परमेश्वर से बैर रखना है, क्योंकि न तो परमेश्वर की व्यवस्था के अधीन है और न हो सकता है। तो हमें शरीर पर अगर हम मन लगाएँगे तो मृत्यु को उत्पन्न होगा, मृत्यु आएगी, मृत्यु के अधीन हो जाएँगे। परंतु आत्मा पर अगर हम मन लगाएँगे, परमेश्वर का उस जीवन और शांति का हम, शांति के हम भागीदार हो जाएँगे। मसीह में मेरे प्रियो, इसलिए हमें यीशु मसीह के उस क्रूस को स्मरण करना है, उस क्रूस पर हमें घमंड करना है और परमेश्वर की सिद्ध इच्छा पर हमें चलना है, ताकि हमें क्या करें, परमेश्वर के निकट रह सकें। गलाती छः चौदह में पौलुस इस प्रकार बताता है, पर ऐसा न हो कि मैं अन्य किसी बात का घमंड करूँ, केवल हमारे प्रभु यीशु मसीह के क्रूस का, जिसके द्वारा संसार मेरी दृष्टि में और मैं संसार की दृष्टि में क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ। तो यहाँ पर पौलुस इस बात को बताता है कि मैं उस मसीह के क्रूस पर मैं घमंड करता हूँ, जिसके द्वारा मैं संसार की दृष्टि में और संसार मेरी दृष्टि में क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ। मतलब कि संसार की दृष्टि में मैं क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ। संसार की कोई भी बातें मुझ पर प्रबल नहीं हो पाती। संसार की कोई भी चीज़ें उनका प्रभाव मुझ पर प्रबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ। मैं क्रूसित हुआ हूँ, मसीह के साथ मैं क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ। इसीलिए संसार मेरी दृष्टि में और मैं संसार की दृष्टि में क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ। अगर हम इस रीति से अगर हम समर्पित रहेंगे, अगर हम लौट आएँगे, तो हमारे लिए नई ताजगी, नई सुबह हो जाएगी।
परमेश्वर भला है और यह समय है लौट आने का। अगर हम परमेश्वर से अगर दूर चले गए हैं या हमारे व्यवहार के अंदर अगर संसार की बातें पाई जाती हैं, तो याकूब बताता है कि हे पापियों, तुम अपने हाथ शुद्ध करो और हे दुचित्त लोग, अपने हृदय को पवित्र करो, दुखी हो, शोक करो और रो, तुम्हारी हंसी शोक में और तुम्हारा आनंद उदासी में बदल जाए। मसीह में मेरे प्रिय, यह बातें याकूब इसलिए लिख रहा है कि हम मन फिराएं, पश्चाताप करें। अगर संसार की रीति पर अगर हम चलते हैं, संसार की बातें अगर हमारे व्यवहार में दिखाई देती हैं, हमें अगर ऐसा अनुभव होता है कि मेरे अंदर संसार की बातें हैं, तो हमें दुखी होकर शोक करना है, हमें रोना है, हमें पश्चाताप करना है और हमें दीन बनकर प्रभु के पास लौट आना है। प्रभु करे, उसका अनुग्रह हम पर है। प्रभु हमें ऐसा हृदय दे। प्रभु हज़किएल में हम पढ़ते हैं कि मैं तुम्हें नया हृदय दूंगा, मैं तुम्हारे अंदर से पत्थर सा हृदय दूर करके मैं तुम्हें मांस का हृदय दूंगा, मैं तुम्हारे अंदर नई आत्मा डालूंगा, मैं तुम्हारे अंदर मेरी आत्मा डालूंगा और तुम मेरी विधियों के अनुसार चलोगे और तुम मेरे लोग होंगे और मैं तुम्हारा परमेश्वर होऊंगा। यह परमेश्वर का वचन है, उसकी प्रतिज्ञा है। तो परमेश्वर से मांगे, ऐसा हृदय मांगे जो परमेश्वर की विधियों पर चल सकें, परमेश्वर की आज्ञाओं पर हम चल सकें। और प्रभु ऐसा करें कि प्रभु हमें ऐसी सामर्थ्य दे ताकि हम इसकी इच्छा पर चलकर हमें परमेश्वर के प्रसन्न ऐसा हम जीवन जिएं। परमेश्वर ने हमें इसलिए चुन लिया है कि हम संसार से अलग जीवन बिताएं और परमेश्वर की महिमा हमारे अंदर प्रकट हो और परमेश्वर का राज्य दिन प्रतिदिन हमारे अंदर बढ़ता जाए। और एक समय आएगा परमेश्वर के साथ हम अनंत काल तक उसके साथ राज्य करेंगे। ये अनंत आशा उसने हमें दी है, इसलिए हम संसार में खो ना जाएं, संसार से मित्र करना छोड़ दें, परमेश्वर को अपना मित्र बना लें, परमेश्वर का अपना आदर्श बना लें, उसके अधीन हो जाएं और शैतान का सामना करो, वो तुम्हारे पास से भाग निकलेगा। यह परमेश्वर का वचन है और मैं आशा करता हूँ कि परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आप सभी को बहुत बहुत आशीष दें। आमीन और आमीन।